यदि आपने एक से ज़्यादा कंपनियों में काम किया हुआ है और आप कंपनी छोड़ के दूसरी कंपनी ज्वाइन करने वाले हैं या फिर इन फ्यूचर कभी भी ज्वाइन करेंगे, तो आप सभी लोगों के लिए epfo ने बहुत ही बड़ा अपडेट कर दिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे ही आप कंपनी चेंज करते हैं पुरानी कंपनी, तो अब जब नई कंपनी ज्वाइन करते हैं तो आपको ऑनलाइन पीएफ ट्रांसफ़र करना होता है। पुरानी कंपनी का सारा बचा खुचा पैसा नई वाली में डालना होता है, तब जाके आप पैसे निकाल पाते हो। अब ऐसे में अगर आप खुद से करते हो तो भैया आपका कोई पैसा वैसा तो खर्चा होता नहीं है, थोड़ा टाइम खर्चा होता है, टाइम is money, लेकिन फिर भी आपका पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है। अब जो लोग बाहर से पैसे ट्रांसफ़र करवाते हैं, अगर उनका क्लेम रिजेक्ट नहीं होता है तो भैया बाहर सुनने में आता है कि पाँच सौ हज़ार रुपये वो लेते हैं ट्रांसफ़र करने का, आपका पाँच सौ हज़ार रुपये आपके जेब से चला जाता है और एक बार रिजेक्ट हो गया तो दोबारा से आपको पाँच सौ हज़ार रुपये देना पड़ेगा, तो आपको दो तीन हज़ार रुपये तो ट्रांसफ़र करने में चला जाता है। लेकिन अब epfo ने बहुत ही तगड़ा वाला दिमाग लगा दिया है। अब आगे से जब भी आप कंपनी चेंज करेंगे तो इस नए अपडेट के बाद आपका ये ट्रांसफ़र नहीं करना पड़ेगा मैनुअल, ऑटोमेटिक आपका पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इनके केस में मैं सर्विस हिस्ट्री पहले मैं दिखा देता हूँ। सर्विस हिस्ट्री में जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इन्होंने अभी अभी एक कंपनी ज्वाइन किया है, ये लास्ट वाली। अभी जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो लगभग डेढ़ महीना हो चुका है इनको, लेकिन इनके एम्प्लॉयर ने अभी अभी रजिस्टर्ड किया है, दो चार दिन पहले ही रजिस्ट्रेशन किया है यू एन वाले पोर्टल पे। और जैसे ही इन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाया है, यानी कि इनके एम्प्लॉयर ने रजिस्ट्रेशन किया है कि भैया ये एम्प्लॉय हमारे यहाँ आप काम कर रहे हैं, इनकी पुरानी कंपनी का जो भी पैसा है ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट लग गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज पे जाएंगे और ट्रैक क्लेम स्टेटस देखेंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इनका जो पैसा है वो ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र होने का रिक्वेस्ट लग चुका है। सबसे नीचे वाले ऑप्शंस में आपको ये देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा stop auto initiated claim request cases, यानी कि ये ऑटोमेटिक रिक्वेस्ट हो चुका है, इनिशिएट हो चुका है आपका ट्रांसफ़र होने का, आपको ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत नहीं है। और ये इसीलिए ऐसा हो रहा है क्योंकि इन्होंने अभी अभी नई कंपनी ज्वाइन किया है और रजिस्ट्रेशन भी हो चुका है। इनका जो रजिस्ट्रेशन हुआ था वो बारह तारीख को हुआ था, बारह नौ को, और बारह नौ को ही इनका ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट लग गया। हालांकि इनको मैसेज भी रिसीव हुआ है, जो कि स्क्रीनशॉट में चिपका दूंगा। इनको मैसेज तो दो दिन बाद रिसीव हुआ है, चौदह तारीख को रिसीव हुआ है। तो आपको घबराना नहीं है, ये आपके फ़ायदे का सौदा है। epfo ऑटोमेटिक आपका पुराने कंपनी का जो पैसा है वो पूरा पूरा ट्रांसफ़र नई वाली कंपनी में कर देगी, तो आपको ट्रांसफ़र ही नहीं करना पड़ेगा, आपको बाहर किसी कंसल्टेंसी का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा, पैसा नहीं देना पड़ेगा किसी को, फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाएगा आपका ट्रांसफ़र। अब ऐसा नहीं है कि बाद में फिर आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, हो सकता है कि ये आपका क्लेम रिजेक्ट हो जाए किसी कारणवश, तो आपको करना क्या पड़ेगा, फिर से जो पुराना प्रोसेस है उसके माध्यम से आप ट्रांसफ़र कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे ये ऑप्शन गया नहीं है और जाने वाला भी नहीं है। अब ये ऑप्शन सभी लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, तो मैं आपको डिटेल्स में बता देता हूँ कि जो आप ट्रैक क्लेम स्टेटस पे जाएंगे तो उसके बाद से सबसे पहला ऑप्शन जो मिलता है ऑनलाइन क्लेम स्टेटस का मिलता है। इसका मतलब ये होता है कि आपने कितनी बार ऐसा क्लेम किया है कि सीधा पीएफ खाते से पैसा आपके बैंक अकाउंट में गया है। अब वो सेटल हुआ है या नहीं हुआ है, पूरी हिस्ट्री ये वाली देखने को आपको मिलती है यहाँ पे। अब बाद में जो ऑप्शन देखने को मिलता है ट्रांसफ़र क्लेम स्टेटस, यानी कि पुराने पीएफ खाते से पैसा नए वाले खाते में आपने ट्रांसफ़र किया है, कितने कितने कंपनियों में किया है, कब कब किया है, वो पूरी उसकी हिस्ट्री यहाँ पे देखने को आपको मिलती है। कब कब किया है भैया, पीडीएफ फाइल यहाँ से डाउनलोड करो, आपको देखने को मिल जाएगा। अब ऑटोमेटिक ट्रांसफर हो रहा है, उसका रिक्वेस्ट सबसे नीचे के साइड ही देखने को मिलता है, कुछ इस तरीके से। अगर आपके साथ नहीं देखने को मिल रहा है, ये सारा डिटेल नहीं देखने को मिल रहा, तो आपके साथ ऐसा नहीं हुआ है। और अगर सेटल वेटल हो जाएगा तो फिर यहाँ भी नहीं देखने को मिलेगा आपको, ये ट्रांसफ़र क्लेम रिक्वेस्ट में ही देखने को मिल जाएगा। देखिए ट्रांसफ़र क्लेम स्टेटस है, क्योंकि अब तो ट्रांसफ़र हो गया है, अब रिजेक्ट भी होगा तो उसका सबका स्टेटस यहीं पे आपको देखने को मिलेगा। अब ऐसा नहीं है कि epfo ने ये वाला जो ऑप्शन है या फिर सुविधा है ये अभी अभी लॉन्च किया है। epfo ने लगभग तीन साल पहले ही लॉन्च कर दिया था, लेकिन ये सभी लोगों के साथ देखने को नहीं मिल रहा था। लेकिन अभी करेंट में जो लोग कंपनी चेंज कर रहे हैं मैक्सिमम लोगों के साथ देखने को मिल रहा है। अगर आपने कंपनी चेंज किया तो भैया फटाफट आप चेक करो और बताओ कि क्या आपके साथ ऐसा देखने को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। हालांकि मेरे हिसाब से तो मेरा जो ओपिनियन है, epfo ने बहुत ही अच्छा काम किया है, जिससे कि काफ़ी लोग अगर खुद से ट्रांसफ़र नहीं कर पाते हैं या फिर किसी और से करा के पैसे दे के कराते हैं तो उनके पैसे वैसे बच जाएंगे, ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र हो जाएगा। भाई ट्रांसफ़र तो करना ही है, आज नहीं करोगे तो कल करोगे, तो अभी पैसे आपके बच जाएंगे तो फ़ायदा ही है ना। अब आपके हिसाब से ये अपडेट कैसा है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ, और epfo को क्या क्या नए अपडेट करने चाहिए वो भी आप कमेंट कर सकते हो, अपना बहुमूल्य सुझाव तो दे ही सकते हो। अब अपने दोस्त मित्रों को भी इसके बारे में बताना चाहते हैं तो उनको भी इस वीडियो को किसी भी प्लेटफॉर्म पर शेयर करके उनको भी बता सकते हैं, उनको भी जानकारी दे सकते हैं। इसी के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।